So hi guys, my name is Nehal and welcome back to my YouTube channel. So guys, आज का जो ब्लॉग है बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग और बहुत ही ज़्यादा डरावनी होने वाला है। आज का ब्लॉग पूरा एंड तक देखना गाइस, क्योंकि आज के इस ब्लॉग में मैं आपको ऐसी जगह लेके जा रहा हूँ जो कि पूरी भूतों से भरी हुई जगह है। जी हाँ गाइस, मैं आपको ऐसी घाट में लेके जा रहा हूँ जहाँ पे भी रात के समय कोई नहीं जा सकता और बहुत सारे लोगों का उस जगह के बहुत कुछ अलग ही मानना है, जो कि मैं आपको वीडियो में सारी डिटेल्स बताने वाला हूँ और कहाँ पे अपन जा रहे हैं वो भी जगह मैं आपको बता दूँ गाइस। सो गाइस, आज हम जा रहे हैं नागपुर में seminary hills के बाजू में एक पारसी घाट है, जहाँ बहुत ही यानी डरावना घाट है, जो कि मैं आपको पूरी वीडियो में दिखाऊंगा और वीडियो में पूरी एंड तक बने रही है, क्योंकि गाइस वहाँ पे कोई जाता नहीं है। और आज मैं सोचा कि चलो यार वहाँ का ब्लॉग शूट कर लेते हैं। और आप सभी को पता है गाइस कि हम ऐसी कोई अंधश्रद्धा पे विश्वास नहीं करते और ऐसा भूत प्रेत ऐसा कुछ है उस पर यानी बिलीव कई लोग करते हैं, कहीं नहीं करते। और आज का जो ब्लॉग है बहुत ज़्यादा अमेजिंग होने वाला है और मैं आपको दिखाऊंगा वहाँ से अंदर जाके पूरी जगह। तो चलिए गाइस आज का ब्लॉग करते हैं स्टार्ट। तो अभी मैं हूँ सेमिनरी हिल में, जो कि मेरे को अंदर से एंट्री नहीं मिली, तो मैं दूसरी जगह से एंट्री कर रहा हूँ। तो आप देख सकते हो ये पूरा प्लेस है जहाँ पे भी चारों तरफ हरियाली है और हमारे सिवाय इस जगह पे अभी कोई नहीं है। तो अभी हम यहाँ से जा रहे हैं गाइस पारसी घाट की ओर, और वहाँ की कुछ अलग ही हिस्ट्री है और वो हिस्ट्री के बारे में आप सभी को बता दूं गाइस। पहले हम घाट देख के आ जाते हैं, फिर मैं आपको उसकी पूरी हिस्ट्री बताऊंगा, उसके बारे में पूरी डिटेल्स बताऊंगा। तो चलिए गाइस देखते हैं आज का vlog. है ना, अलग फील होता है ना। सो गाइस हम फाइनली घाट के अंदर चले गए थे, आपने वीडियो में देखे ही होंगे। और वहाँ पे ऐसी बहुत सारे लोगों ने ऐसी बहुत सारी गलतफहमियाँ फैलाई थी कि डरावनी है, भूत प्रेत घूमते हैं, तो ऐसा कुछ होता नहीं है गाइस। मैं किसी को ये नहीं बोलता कि आप यहाँ पे आओ, पर ऐसा कुछ होता नहीं है। हम अंदर गए, वहाँ पे रुके, वहाँ पे कैमरा अलाउड नहीं था। मैंने वहाँ से पूछा मेरे को थोड़ा शूट लेना है, तो बोले नहीं शूट मत लो। और अंदर आना भी वैसा मना था, पर हमने उनको रिक्वेस्ट किए कि हमको अंदर जाना है, तो हमको अंदर जाने दिए। हम पूरा जो घाट एरिया है पूरा घूमे और मेरे बैक साइड में आप देख सकते हो वही एरिया है, पर वो एरिया से हम थोड़ा भी बाहर है, जहाँ कब्रें होते हैं वहाँ से थोड़े दूर खड़े हैं अभी हम। तो ऐसा कुछ है नहीं। अभी मैं वहाँ को आप सभी को वहाँ की मान्यता के बारे में बता दूँ कि पारसी घाट में ऐसा है गाइस कि जो भी इंसान जिसकी मृत्यु हो जाती है उनके साथ यहाँ पे ऐसा करते थे। अभी बैन है फिलहाल, अभी नागपुर में बैन हो चुका है, कोई सिटी में बैन हुआ कि नहीं हुआ मुझे पता नहीं। तो ऐसा होता था जब इंसान मर जाता है तो उसको यहाँ पे लाया जाता था इस घाट में। घाट में लाने के बाद उसको घी तुप से नहला के उसको एक पेड़ पे टंगा दिया जाता था। टंगाने के बाद उसको जब तक चील कौवे खा नहीं लेते, उसकी चमड़ी पूरी निकाल नहीं लेते, तब तक उसको टंगा रहने देते थे। और वो करने से पहले उनके बॉडी में जितने पार्ट्स थे वो डोनेट कर देते। और आपने ये चीज़ सुना ही होगा, पारसी is the great.
सो, उसी तरीके से अपने शरीर के पार्ट्स को डोनेट कर देते थे। फिर यहाँ पे लाके उनकी चमड़ी उमड़ी चिल कौवे खा लेते थे। बाद में जो हड्डियाँ उड्डियाँ जितना भी कुछ बचता था तो एक कुएं में डाल देते थे। उससे अगर कुछ सामान बनता भी उतना आइडिया नहीं मुझे, तो वहाँ पे डाल देते थे। बाद में उसका अंतिम संस्कार किया जाता था। तो इस तरीके की यहाँ की थोड़ी हिस्ट्री है, यहाँ की नहीं हर जगह की है। अभी नागपुर में बैन है क्योंकि अभी जैसी लाश को हम अटका देते हैं तो चील कौवे इधर उधर ले जाके फेंक देते थे, तो उसके कारण ये चीज़ नागपुर में बैन हो चुकी है और अलग सिटी में चालू है कि बंद है मुझे इतना पता नहीं। तो अभी मैं यहाँ पे आया, ऐसी कोई हंड्रेड प्लेस नहीं है, बट डर तो लगता है क्योंकि पूरा सन्नाटा एरिया है, मेरे आजू बाजू देख सकते हो। मेरा एक दोस्त है मेरे साथ और मैं हूँ, और हम दोनों के सिवाय यहाँ पे आपको कोई भी नहीं मिलेगा। सो इसी तरह इसी के वजह से थोड़ा डर लगता होगा, बाकी ऐसा कुछ नहीं है। सो अभी हम आ गए और ऐसा भूत वूत नाम की कोई चीज़ नहीं होती। तो चलिए मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। अभी खोज करते हैं कोई haunted place कोई नहीं और। तो चलिए बाय।